Hello guys, welcome back to my YouTube channel MK Biology. If you are watching my video for first time then do like, share and subscribe to my channel. So guys, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं e. coli के बारे में। E. coli है क्या, जिसको हम Escherichia coli भी कहते हैं। सो गाइस, चलिए video को स्टार्ट करते हैं। E. coli, E. coli एक bacteria है जो कि ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट होता है, ठीक है। bacteria कैसा bacteria है वो? वो एक gram negative bacteria है। Gram negative bacteria आपको पता होगा क्या होता है। दो टाइप के bacteria होते हैं जिनको हम स्टेन के बेसिस पे डिवाइड करते हैं, gram positive bacteria and gram negative bacteria. जो gram positive bacteria होते हैं उनकी सेल वॉल थिक होती है और जो gram negative bacteria होते हैं उनकी सेल वॉल थिन होती है। थिक क्यों होती है? क्योंकि वहाँ पर पेप्टिडोग्लाइकन की लेयर होती है। जो gram negative bacteria हैं वहाँ पर आपकी पेप्टिडोग्लाइकन की लेयर वो होती है थिन, ठीक है, कम पेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट होता है, इसलिए हम उसको ग्राम नेगेटिव कहते हैं। Then जो e. coli bacteria है वो क्या है? फैकल्टेटिव एनारोब। फैकल्टेटिव एनारोब का मतलब क्या है? ये ऐसे bacteria हैं जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रहते हैं, बट जब इनको ऑक्सीजन नहीं मिलती तब भी वो क्या है, रह सकते हैं, इसलिए हम उनको फैकल्टेटिव एनारोब्स कहते हैं। Then जो ये e. coli हैं ये आपके रोड शेप्ड bacteria हैं और जिनकी लेंथ आपकी 2 माइक्रोमीटर लॉन्ग होती है, ओके। और ये मोस्टली आपके वार्म ब्लडेड ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। उनकी जो इंटेस्टाइन है, लोअर इंटेस्टाइन मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन कह सकते हो आप, स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। वार्म ब्लडेड एनिमल्स वो होते हैं जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं, ओके। जैसे हम मैमल्स, हम ह्यूमंस भी क्या हैं, वार्म ब्लडेड ऑर्गेनिजम्स में आते हैं, ओके। Then next point है जो, जो मोस्टली e. coli है, जो स्टेन्स है, टाइप्स हैं e. coli के, वो आपके हार्मलेस होते हैं, वो कोई भी डिजीज क्या है कॉज नहीं कर सकते, ठीक है, मोस्टली जो e. coli होते हैं। Then मैं अगर स्ट्रक्चर की बात करता हूँ, e. coli का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये आपका e. coli का स्ट्रक्चर है। देखो ये ऐसा e. coli bacteria आपका दिखता है, इसमें आपका फ्लैजेला प्रेजेंट होता है, पिलाई प्रेजेंट होता है, ठीक है, न्यूक्लियोइड जहाँ पर आपका डीएनए प्रेजेंट होता है, साइटोप्लाज्म में आपके राइबोसोम दिखेंगे आपको, ठीक है, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर कैप्सूल भी होगी और फिम्ब्रे भी होगी, ठीक है, जो कि अटैचमेंट में हेल्प करते हैं। ये आपका स्ट्रक्चर था। Then हम बात करते हैं जो आपका e. coli bacteria है, ठीक है, कुछ टाइप्स हैं जो आपके क्या है कुछ डिजीज को प्रोड्यूस करते हैं, जैसे आपका फूड पॉइजनिंग, ठीक है। food poisoning आपका मोस्टली e. coli की वजह से होता है, तो कुछ टाइप ऑफ e. coli हैं, ठीक है, कुछ स्पीसीज हैं उनकी वजह से, ओके। और जो ये e. coli है ये फूड कंटामिनेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल करते हैं। फूड कंटामिनेशन कैसे होगा? जब ये आपकी बॉडी से फिकल मटेरियल के थ्रू बाहर जाएंगे। और जो हार्मलेस स्टेन्स हैं आपके, ठीक है, कुछ e. coli के हार्मलेस स्टेन हैं जो कि कोई डिजीज नहीं कॉज करते, वो आपके क्या है गट का पार्ट होते हैं, ठीक है।
आपके इंटेस्टाइन में बहुत सारे बैक्टीरियाज हैं, ठीक है, जिसमें से आपका e. coli एक ऐसा बैक्टीरिया है और वो क्या प्रोड्यूस करता है, वो विटामिन के टू प्रोड्यूस करता है, विटामिन के टू, ठीक है। आपको विटामिन के के फंक्शन पता होगा, ये क्या करता है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प कराता है, okay, calcium, sorry bone metabolism में हेल्प कराता है और जो ब्लड कैल्शियम लेवल है उसको भी रेगुलेट करता है। कौन? विटामिन के। तो विटामिन के हमारी बॉडी के लिए बहुत एसेंशियल है, जो कि किससे प्रोड्यूस होता है आपका e. coli bacteria से। e. coli bacteria इसको प्रोड्यूस कराता है। ओके, देन जो आपका e. coli bacteria है वो एनवायरनमेंट में कैसे जाता है, मैंने आपको बताई थी, वो आपका फीकल मटेरियल के थ्रू क्या जाएगा, एनवायरनमेंट में जाएगा, ठीक है। फीकल मटेरियल होगा जिससे क्या है वो एनवायरनमेंट में फैलता है। ओके, आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आए हैं। देन इस स्लाइड में देखो आप, ये आपका e. coli bacteria है, ये बाइनरी फिजन से ये क्या है, ग्रो कर रहा है, ठीक है, फिर ये कॉलोनी की फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है। आपको ये दिख रहा होगा, देखो एक e. coli bacteria से कितनी e. coli bacteria बन गए, ठीक है, यहाँ पर इसकी कॉलोनी फॉर्म हो गई। ओके, आई होप गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching my video.